तीन पडोसी अपनी फसलों को लेकर बहुत ही ज्यादा परेशान थे तीनों खेतों में ऐसी फसले थी जो मुर्जा रही थी और कीटों द्वारा संकर्मित भी थी हर दिन वे अपनी फसलों को बचाने के लिए अलग-अलग योसनाई बनाते थे पहले वाली ने खेत में एक बिजू का रखा दूसरे ने केट नास्कों का उप्योग किया और तीसरे ने अपने खेत पर एक बाड़ लगाया परंतु सब निरर्थक साबित हुआ एक दिन गाउं के प्रमुक ने तीनों किसानों को बुलाया उन्होंने तीनों को एक-एक लकड़ी दी और उन्हें वह तोड़ने को कहा तीनों किसान उन्हें आसानी से तोड़ सके अब उन्हें तीन लकड़ीयों का गट्टर दिया उन्हें वह तोड़ने को कहा इस बार किसानों को लकडियां तोड़ने के लिए अधिक ताकत लगानी पड़ी काम के प्रमुक ने कहा अकेले काम करने से ज़्यादा ताकत साथ काम करने से मिलती है किसानों ने अपनी योसनाओं की सारे चिज़े इकठा की और आखिर कर अपने खेतों के किटों से चुटकारा पाया इसलिए तो कहा गया है एकता में बहुत बेल होता है धन्यवाद